वेलकम गाइस तो अपक्रेड आज की इस वीडियो में आए नई जॉब रिक्रूट्मेंट के भार में डिस्कस करेंगे ये जॉब रिक्रूट्मेंट आई है काउंसिल अफ साइंटिफिक एन इंडस्ट्रियल रिसर्स CSIR की तरफ से CSIR की एक यूनिट है सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा बिना किसी देरी के आज का वीडियो शुरू करते हैं तो यहां पर आप देख सकते CSIR CCMB की ओफिशल नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है अडवर्टीजमेंट नमबर है 5-2023 यहां पर ओलाइन अप्लिकेशन स्टाट डेट की बात करें तो 20 दिसमबर से ओलाइन अप्लिकेशन आपका स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट है आपका 20 जनवरी यानि टोटल एक महीना है आपके पास फॉर्म फिल्ट करने का अब यहां पर अधर डिटेल्स चेक आउट करते हैं कौन-कौन सी पोस्ट है और कितनी पोस्ट निकाली गई है पहलिए है चिक्निकल अससेंट की टोटल पोस्ट है यहांपर 18 पी लेवल की बात करें यहां लेवल 6 रहने वाला है और एज मैकसिमम 28 गाला है और यह maximum age है यहाँ पर 35 years अब यहाँ पर detail में discuss करते हैं किस post के लिए क्या eligibility और क्या requirement है पहला post है यहाँ पर technical assistant proteomics का total post की बात करें या दो post है एक unreserved की एक OBC की educational qualification की बात करें तो अगर आपने B.H.C क्या रखा है physics chemistry या फिर बायो technology में अगर आपने graduation कर रखा है तो आप इस form को fill करने के लिए eligible है साती सात यहाँ पर आपका एक साल का experience भी मांग रहा है यहाँ पर technical assistant civil की बात करें तो यहाँ पर total तीन post निकाली गई है एक OBC की एक EWS की और एक SC की diploma in civil engineering required है और यहाँ पर साती सात तीन साल का आपके पास experience होना चाहिए यहाँ पर lateral entry candidates भी eligible है इस form को fill करने के लिए next यहाँ पर technical assistant canteen की यहाँ दो तल दो post है यहाँ आप national qualification की बात करें अगर आपने basic कर रखा है इन सब discipline में तो आप इस form को fill करने के लिए eligible है साती सात यहाँ पर आपका एक साल का experience भी मांग रहा है यहाँ पर technical assistant instrumentation की बात करें तो diploma in electronics, instrumentation, engineering required है साती साल आपका दो साल का experience होना चाहिए technical assistant tissue culture total एक post है अगर आपने basic कर रखा है बायो technology, बायो chemistry या फिर microbiology and zoology में तो आप इस form को fill करने के लिए eligible है next बात करें technical assistant zebrafish का भी post है आप check out कर सकते हैं यहाँ पर technical assistant animal house, technical assistant fine bio chemicals, technical assistant lacunes, technical assistant next generation sequencing, technical assistant AC and refrigeration की बात करें तो एक post निकाली गई है यहाँ पर mechanical वाले फिल कर सकते हैं यहाँ पर diploma in mechanical engineering required है साथ ही साथ यहाँ पर आपका दो साल का experience भी होना चाहिए यहाँ पर next post की बात करें तो technical officer की और medical officer की तो आप चेक आउट कर सकते हैं टेकनिकल officer में बीटेक रिक्वाइड है बायो टेकनोलोजी में अगें यहाँ पर animal house faculty की लिए रिक्वाइड है बीटेक बायो टेकनोलोजी में यहाँ पर full detail आप चेक आउट कर लिजगा आपकी इ आ रहे हैं नोटिफिकेशन में अदर डीटेल की बात करें तो mode of selection में देखते हैं technical assistant technical officer वालोजी बात करें यहाँ पर सबसे पहले जो application forms जितने भी submit होंगे उनका screening किया जाता है उसके बाद यहाँ पर trade test के लिए बुलाया जाएगा जो candidates minimum threshold cross करेंगे trade test का उनको बुलाया ज basis पर यह तो बात रही technical assistant technical officer की senior technical officer की बात करें तो यहाँ पर interview होगा directly screening करा जाएगा application form का और origin candidates को screen किया जाएगा उनको interview के लिए call रहाएगा यहाँ पर technical assistant की बात करें तो यहाँ पर OMR based computer based test होगा multiple choice questions पूछे जाएंगे media में आपर Hindi and English both होगा यहाँ पर बात करें कि किस level का examination होगा तो यहाँ पर अगर आपने technical assistant का form डाला है तो diploma या graduation level पर ही आपका questions पूछे जाएंगे और यहाँ पर technical officer की बात करें यहाँ पर PG level पर questions पूछे जाएंगे total questions यहाँ पर आपका 200 रहेगा और time यहाँ दिया जाए paper 1 की बात करें तो mental ability test होगा total questions 50 पूछे जाएंगे और हर question 2 mark का होगा paper 1 में यहाँ पर कोई negative marking नहीं paper 2 की बात करें यहाँ पर total 30 minutes का समय दिया जाएगा general awareness and English language की questions पूछे जाएंगे 25-25 questions दोनों पूछे जाएंगे एक question 3 marks का होगा that is total 150 marks का यह examination होगा paper 2 यहाँ पर negative marking की बात करें तो एक mark आपका deduct होगा हर एक wrong answer पे next paper 3 की बात करें यहाँ पर आपका 90 minute दिया जाएगा और जिस भी ब्रांच से आप form फिल करें for the post of technical assistant वहाँ पर उस concerned subject का questions पूछा जाएगा total question यहाँ पर 100 पूछे paper 3 उन्हीं का चेक होगा जो paper 1 में threshold marks से उपर marks लाएंगे जो बनेगी आपकी paper 2 and paper 3 के basis पर ही बनेगी how to apply की बात करें तो यहाँ पर www.ccmb.res.in registration का login करके आप application form फिल कर सकते हैं last date की बात करें again 20 January 2024 is the last date for filling the application form application fee की बात करें तो यहाँ पर 100 रुपीस फीस लग रहा है और SCST PWDA women candidate या फिर अगर आप CSIR के employee हैं तो उनके लिए कोई फीस नहीं लगेगा और बाकी general EWA से उननों OVC candidates के लिए 100 रुपीस फीस है सो आज की वीडियो में यही update था ऐसी job related updates के लिए subscribe करें मारे channel को मैं मिलती हूँ आपसे next video में till then take care and bye